क्या आप केवल बोर्ड्स ओरिएंटेड हो या आप अपने बोर्ड्स के साथ साथ कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हो? जो बच्चे असमर्थ हैं वो ये नहीं सोचेंगे कि मैं क्वेश्चन बैंक नहीं लूंगा तो मेरे 95 परसेंटेज नहीं आएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा कि आपको एनसीईआरटी से ऊपर उठना पड़ेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में सवाल बहुत कम है। जब हम class 10th की शुरुआत करते हैं तो हमारे टीचर्स हमें पढ़ाते वक्त ये हमें बताते हैं कि आपको ये वाली किताब लेनी है। और अब तो ज़माना इतना आगे आ चुका है कि अब हम यूट्यूब से पढ़ते हैं और यूट्यूब पर हमारे बहुत सारे भैया दीदी और बहुत सारे टीचर्स फेवरेट हैं, वो भी हमें अलग अलग पब्लिकेशंस की बुक रिकमेंड करते हैं। तो हमारे मन में सवाल आता है यार कि कौन सी किताब लें। आपको इस ऑनेस्ट वीडियो में मैं सब कुछ डिटेल में समझाने वाला हूँ कि अगर आपको कोई किताब परचेज करनी है तो उसके पीछे का क्या लॉजिक होना चाहिए, उसके पीछे का क्या कारण होना चाहिए कि आपको अपने भैया दीदी की रिकमेंडेशन को फॉलो करना चाहिए। नमस्कार, जय हिंद, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है रैंकर्स 9 10 के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको बोर्ड्स की भी प्रिपरेशन कराई जाएगी और साथ ही साथ आपके Foundation पर भी काम किया जाएगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की भी प्रिपरेशन कराई जाएगी। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये वीडियो पसंद आएगा तो एक बार लाइक जरूर करिएगा। प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों को मैं सब कुछ समझाऊंगा, उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि एक हमारा टेलीग्राम चैनल है at the rate rankers boards, जो उस पर हम लोग क्या करते हैं ना, जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ या जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज होती हैं, क्लासेस होती हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, आपको हम वहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशन देते हैं। तो जो नए बच्चे हैं वो टेलीग्राम चैनल पर सर्च करके इसको ज्वाइन कर लेंगे। तो स्टार्ट करते करने से पहले मैं दो टाइप के वीडियोज के, दो टाइप के बच्चों के बारे में आपको बताना चाहूँगा। There are two types of student. एक तो पहला वो बच्चा है जो फुल्ली अपने बोर्ड्स पर फोकस्ड है, उसे बोर्ड्स में अच्छा करना है, वो चाहता है कि बोर्ड्स में वो 90 या 95% प्लस लेकर आए, ठीक है। एक ये टाइप का बच्चा है। और एक वो बच्चा है जो बोर्ड्स तो अच्छा करना ही चाह रहा है, बोर्ड्स के साथ वो कंपटीशन को भी ध्यान रख रहा है कि भैया हमें ना कंपटीशन भी बीट करना है। जैसे वो अपने जेई या फिर नीट या फिर अगर उसने कोई बहुत बड़ा एग्जाम अपने दिमाग में टारगेट किया है तो उसका वो Pre-foundation कर रहा है। तो आप किस वाले स्टूडेंट हो? क्या आप केवल बोर्ड्स ओरिएंटेड हो या आप अपने बोर्ड्स के साथ साथ कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हो? उसको आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और उसके आगे अपना टारगेट परसेंटेज जरूर लिखना। ये तुम्हें साल भर तक तुम्हें काम देगा और तुम्हारे दिमाग में ये बात छपी रहेगी कि मुझे इसी तरीके से काम करना, फटाफट से इसको कमेंट कर दो। अब मैं बात करने वाला हूं कि दोनों ही बच्चों को किस तरीके से रिसोर्सेज यूज करने हैं, किस तरीके से काम करना है। अब अगर आप class 10th में आते हो तो पढ़ाई कैसे करते हो? आप देखो, दो तरीके से आप पढ़ते हो। एक तो या तो आप ऑफलाइन हो या तो ऑनलाइन हो। आप किसी ऑफलाइन कोचिंग में हो या तो आप ऑनलाइन किसी कोचिंग में हो, या एक बच्चों के पास और संसाधन होता है कि यूट्यूब पर फ्री क्लासेस भी होती है, मैं वहां पर भी कर लेता हूं। तो जो बच्चे ऑफलाइन होते हैं उनको तो क्लास में पढ़ाया जाता है, उनके पास एनसीईआरटी होती है, अब यहीं पर बुक रिकमेंडेशन शुरू होती है और उनके मन में सवाल आता है कि क्या लें। ऑनलाइन में क्या होता है कि उन्हें भी एनसीईआरटी करवाई जाती है। अब ऑनलाइन कोचिंग में तो उनके कोचिंग का भी मटेरियल हो सकता है, ऑफलाइन में भी हो सकता है कोचिंग का मटेरियल। तो क्या मुझे कोचिंग के मटेरियल पर ही डिपेंडेंट रहना चाहिए? यूट्यूब वाले बच्चों को सबसे ज़्यादा मन में दिक्कत आती है कि भैया हम तो लेक्चर देख रहे हैं बट हमें समझ में नहीं आ रहा कि क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें। अब जैसे मैं ही आपको इस वीडियो में रिकमेंड करता हूं कि भाई आप जो है कि ये सी बी ओसवाल बुक्स की किताबें परचेज कर लो। आप, मैंने कह दिया कि भाई ये बुक अच्छी है, सब कुछ है। इसी तरीके से कोई भी भैया दीदी आए आपको इसी तरीके से बुक रिकमेंड कर दिए, क्या आपको ब्लाइंडली उसे फॉलो कर देना चाहिए कि नहीं भैया ने बोला है तो मुझे ले लेना चाहिए? नहीं, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। देखो, अगर आपको रिसोर्सेज परचेज करने हैं तो आपको उसके पीछे का सब कुछ कारण समझना चाहिए कि मुझे इस चीज़ को परचेज करना चाहिए, इसमें मेरे पैसे अगर लगने जा रहे हैं तो इससे मुझे फ़ायदा क्या होगा, क्या नुकसान होगा, ये बात आपको अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए। अब थोड़ी सी बातों को आगे बढ़ते हैं। आपके मन में क्या क्या सवाल हैं जो पनप रहे हैं उसको मैं थोड़ा सा क्लियर करना चाहता हूँ। चार सवाल मैंने लिखे हैं जो मुझे लगता है कि जब बच्चा class 10th में आता है और बुक्स रिसोर्सेज को लेकर ये सवाल जरूर उसके मन में आता है। पहली चीज, क्या उसके लिए एनसीईआरटी इनफ है? दूसरी चीज, क्या सब्जेक्ट वाइज साइड बुक लेनी चाहिए उसे? तीसरी चीज, क्या भैया कोई क्वेश्चन बैंक मुझे लेना चाहिए? चौथी चीज, भैया कौन सा क्वेश्चन बैंक मुझे लेना चाहिए अगर आप मुझे रिकमेंड करते हो क्वेश्चन बैंक को। तो देखो, पहले सवाल का मैं जवाब देता हूं कि एनसीईआरटी इनफ है। अगर आपका टारगेट 95% प्लस है, 90% प्लस है, तो इस चीज को आप ध्यान से समझिएगा। थोड़ा सा पेन पतला कर लेता हूं। आप इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा कि आपको एनसीईआरटी से ऊपर उठना पड़ेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में सवाल बहुत कम है, सवाल की संख्या बहुत कम है, न्यू टाइप के सवाल कम है, कॉम्पिटेटिव सवाल है, ये कॉम्पिटेटिव वाले सवाल जो कम है, कॉम्पिटेटिव नहीं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड वाले, कॉम्पिटेंसी वाले सवाल नहीं है। तो ये जो सवाल होते हैं ना, इनको आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि एनसीईआरटी से जो बोर्ड्स के पेपर का पैटर्न आता है वो अप्रोक्सीमेटली 70% आता है। अगर किसी बच्चे को केवल पास होना है अच्छे भी नंबरों से, यानी 70%, 65% के ऊपर अगर उसको लेकर आना है, तो उसे किसी साइड बुक को लेने की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ एनसीईआरटी अपने स्कूल के टीचर्स के साथ करता चलेगा, उसका अच्छा हो जाएगा। लेकिन अगर आपका टारगेट आपने कमेंट बॉक्स में बता दिया है वो है अचीव करना है, तो उसके लिए आपको थोड़े से और रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी। और ये ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ, भले से कोई कितना भी आपको कहे क्या सब्जेक्ट वाइज साइड बुक लेनी चाहिए, देखो आप या तो क्या करोगे, एनसीईआरटी के साथ साथ हर सब्जेक्ट में एक साइड बुक का कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश करोगे। जैसे बच्चे क्या करते हैं, मैथ्स में बनाते हैं एनसीईआरटी प्लस आरएस या आरडी प्लस आरएस या आरडी। इसी तरीके से साइंस में क्या करते हैं बच्चे, एनसीईआरटी एनसीईआरटी प्लस एस चांद ले लेते हैं, इस तरीके से ले लेते हैं। एसएसटी में क्या करते हैं बच्चे, एनसीईआरटी प्लस ये क्वेश्चन बैंक ले लेते हैं, क्योंकि वहीं पर उन्हें क्वेश्चंस मिलते हैं। इंग्लिश और हिंदी में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है, अगर किसी को रिक्वायरमेंट होती है तो अपनी एनसीईआरटी के साथ साथ क्वेश्चन बैंक ले लेता है, ठीक है। ये होती है लोगों की कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश कि भैया अगर हम सब्जेक्ट वाइज लें तो हमें ये बनाना पड़ेगा। दूसरा सवाल आता है कि भैया अगर हम ये नहीं चाहते कि सब्जेक्ट वाइज हमें कोई बुक लेनी पड़े, क्या कोई क्वेश्चन बैंक ले ले तो हमारा काम हो जाएगा? क्योंकि क्वेश्चन बैंक में ये फायदा हो सकता है भैया कि वहां पर एक ही जगह पर क्या मुझे सारी चीजें मिल जाएंगी, थ्योरी भी मिल जाएगी, माइंड मैप भी मिल जाएगा, क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर पेपर भी मिल जाएगा, सॉल्व पेपर मिल जाएगा। तो आपको भी यही लगता होगा। तो ये मुझे भी लगता है कि अगर आप देखो, ये मेरी रिकमेंडेशन है, सुझाव है, ध्यान से समझिएगा। अगर आप सब्जेक्ट वाइज साइड बुक नहीं लेना चाहते हैं तो आपको कोई ना कोई एक क्वेश्चन बैंक लेना चाहिए और वहीं से उस आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, ठीक है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि भैया अब आप बताओ कि कौन सी क्वेश्चन बैंक लेनी चाहिए। देखो आपके पास मार्केट में बहुत सारे क्वेश्चन बैंक्स अवेलेबल है। मैं जो रिकमेंड कर रहा हूँ पिछले साल से, और मैं खुद अपने क्लासेस में ऑफलाइन पढ़ाने के लिए इसको यूज भी करता हूँ। साइंस का हो गया, इंग्लिश का हो गया, मैथ्स का हो गया। मैं एक मैथ्स का लेकर आपको बता देता हूँ। इस मैथ का ये ओसवाल बुक का आपका है, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी और ये लेटेस्ट पैटर्न पर है, 2024 का है, तो 2025 सॉरी <laughs> 2025 में आप अपलोड देने वाले हो, 2025 का है, ओसवाल बुक्स का है। तो जो भी बच्चे चाहते हैं लेना कि भैया मुझे क्वेश्चन बैंक लेना है तो वो परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये बिल्कुल आपको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ और मैं सही रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा भी देखो मार्केट में बहुत सारे क्वेश्चन बैंक होंगी। अब आपके मन में सवाल आएगा भैया हम क्वेश्चन बैंक वो वाली भी तो ले सकते हैं। देखो आप कोई भी क्वेश्चन बैंक लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैंने आपको रिकमेंड किया है। चलो एक और बात यहाँ पर लिखी हुई है, अगर आप वीडियो में यहाँ तक हो तो एक बात सुनो, आपके लिए एक बुक गिव अवे करने वाला हूँ और मैथ्स का ही मैं क्वेश्चन बैंक करने वाला हूँ ओसवाल का, लेकिन किसको करूंगा। मेरे पास एक बहुत शानदार सा क्वेश्चन है, क्या तुम class 10th में नाइन्टी, सॉरी, तुम class 10th में 95% क्यों लाना चाहते हो, इसका बहुत ऑनेस्टली आंसर देना, तभी तुम साल भर इसके लिए काम भी कर पाओगे। और जो बेस्ट आंसर होगा, सबसे पहली चीज कि आंसर बेस्ट होना चाहिए, केवल लाइक से नहीं, जो सबसे बेस्ट आंसर होगा और उसमें हाईएस्ट लाइक होगा उसको मैं आपको विद इन ये थर्टीएथ मई ना, थर्टी फर्स्ट मई को मैं इसका अनाउंसमेंट करूंगा। एक महीने है, थर्टी फर्स्ट मई को मैं अनाउंस करूंगा इसका। कहां पे करूंगा? अपने टेलीग्राम चैनल, कहां? At the rate rankers boards के टेलीग्राम चैनल पर। वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि कौन विनर है, किस बच्चे ने सही जवाब दिया है और वो एकदम सही मोटिवेशन के साथ 95% लाना चाहता है। और यही करेक्ट तरीका है कि आप इस एग्जाम में 95% बोर्ड्स में लेकर आ सकते हो और तुम में से हर बच्चा ला सकता है। तो जो बेस्ट आंसर होगा विद हाईएस्ट लाइक, उसको एक बुक गिव अवे किया जाएगा ओसवाल का, ठीक है, मैथ पब्लिक मैथ का।
अब आपके मन में सवाल होगा कि भैया मैं ओसवाल ही क्यों लूँ, मार्केट में बहुत सारी चीज़ें हैं। देखो आप कोई भी क्वेश्चन बैंक लेने चाह रहे हो तो आपको बस ये सारी चीज़ें वेरीफाई कर लेनी है। अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं उस किताब में तो आप ले सकते हो। जैसे पहली चीज़ कि वो बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस पर होना चाहिए, डिलीटेड सिलेबस हट जाना चाहिए उससे, क्योंकि अब आपको उसको बोर्ड में पूछा नहीं जाएगा। पिछले साल से यही हो गया, कोविड से यही हो रहा है। बोर्ड के लेटेस्ट पेपर होने चाहिए, कम से कम यार 2023 2024 का तो जरूर होना चाहिए, पिछले दो साल का सॉल्व्ड पेपर, ताकि जब आप साल भर अपने क्वेश्चन बैंक को यूज कर रहे हो तो आपको पता रहे कि सवाल कैसे कैसे पूछे जाते हैं, क्यों क्वेश्चन बैंक रिक्वायर्ड होता है। अब जब बुक को खोलोगे तो उसमें क्या क्या होनी चाहिए, एक तो थियरी प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन होनी चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी उसमें होने चाहिए, हर चैप्टर का topic wise, previous year question topic wise होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, क्योंकि अब काफी सारे ऑब्जेक्टिव आते हैं, बीस बीस आते हैं। सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में हर टाइप का क्वेश्चन होना चाहिए, दो नंबर के, तीन नंबर के कैसे आते हैं, पांच नंबर के कैसे आते हैं। उसके बाद कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, यानी असेशन रीजन वाले, केस बेस्ड वाले, मैच द कॉलम, इस तरीके के जो क्वेश्चंस बनाए जाते हैं उस तरीके के कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी उसमें होने चाहिए। इसके साथ ही साथ रिवीजन करने के लिए आपके पास माइंड मैप होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें अगर जिस बुक में अवेलेबल है तो आप परचेज कर सकते हो। मैं आपको बता दूंगा कि ओसवाल बुक में ये सारी चीजें अवेलेबल है और इसका मैं ना आपको एक पीडीएफ बना के एक चैप्टर का एक चैप्टर का पीडीएफ बनाकर आपको टेलीग्राम में अपलोड कर दे रहा हूं। आप एक बार जाकर चेक करना, अगर आपको लगता है कि नहीं हाँ यार यहाँ पर भैया सारी चीज़ें अवेलेबल तो हैं, मेरे लिए हेल्पफुल है, तो यू कैन परचेज देम, ठीक है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप इसके अलावा कुछ चीज़ें परचेज करना चाहते हैं तो आपके पास बिल्कुल ये ऑप्शंस हैं कि आप इसको वेरीफाई करिएगा। अगर आपकी किताब में वो सारी चीज़ें हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हैं। अब जो बच्चे असमर्थ हैं वो ये नहीं सोचेंगे कि मैं क्वेश्चन बैंक नहीं लूंगा तो मेरे नाइन्टी फाइव परसेंटेज नहीं आएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको क्वेश्चन बैंक से हेल्प मिलेगी, क्योंकि इसमें ढेर सारे आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएंगे, तब जाकर आपको एग्जाम में एक वो कॉन्फिडेंस महसूस होता है कि नए सवाल भी आएंगे तो आप टैकल कर सकते हैं। बस इसी के लिए होती है। अदरवाइज आप जो भी रिसोर्सेज यूज कर रहे हो बिल्कुल अच्छे से रिसोर्सेज करो, यूज करो, उसको चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप नया लेना चाहते हो तो बिल्कुल इस पर जा सकते हो, ठीक है। That's all from my side. I hope आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी और बुक गिव अवे के लिए बेस्ट आंसर चाहिए मुझे, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।